Hey guys, don't forget to click on the subscribe button and click on this bell button to get all updates about e-commerce, startups, news, reviews, unboxing and everything about online shopping. Good morning, friends. Today, we are going to talk about top 20 products in electronics category to buy and sell from Amazon. अगर आप Amazon में products खरिते हैं या फिर sale करते हैं तो आपको ये जानना बहुत जरूरी है कि इसमें से hot selling products जो top seller products है वो कौन से हैं अब ये जो पूरा list है वो Amazon के ही seller central page से निकाला गया है. हरे category wise तो possible नहीं था क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे products हो जाते हैं तो हम हर रोज या फिर हर हपते ये category wise उसको bifurcate करते हैं और top 20 products जो होंगे वो आपको बताएंगे. तो इस बार जो top selling category है electronics category उसका हम पहले लेते हैं और उसमें मैं बताऊँगा कि top selling products कौन से हैं जो आप खरिच सकते हैं और sell कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं. ओके सो पहला undisputed winner जो है इस category में वो है one plus five सब की नजर है अभी one plus five mobile phone पे सब चाहते कि वो mobile phone खरिद ले येस जब ये launch हुआ तब वो product नहीं मिल रहा था लेकिन अब जो है आप देख सकते है available है अब यहाँ पे अगर हम देखे कुछी दिन हुए है इस product को launch हुए हुए औ और already यहाँ पे इतने सारे reviews आ चुके हैं 22 जून को ये phone launch हुआ था तो आप imagine कर सकते हैं कि कितने सारे phone बिके होंगे क्योंकि यहाँ पे already 1695 reviews आ चुके है phone के और ये 4.5 star है मतलब जो उन्होंने कहा है उस हिसाब से ये phone जो है पढ़िया है और यहाँ पे sale करने वाले जो है वो दो ही seller है और 32,999 में ये phone भीकरा है सिर्फ Amazon में और कहीं पर भी नहीं भीकरा है अगर आप चाहे तो कोई phone दूसरा exchange भी कर सकते हैं यहाँ पे option दिया गया है exchange करने का features की अगर हम बात करें तो आप सब को पता होगा कि features कौन से हैं कैसे हैं इसके features के बारे में ज्यादा करने की इसमें जरुवत नहीं पड़ेगी अगर हम इसकी ranking की बात करें तो ये phone की ranking आप देखेंगे number one है electronics category में और number three smart phones की category में क्योंकि अभी और दूसरे smart phones हैं इस category में जो top selling में आते हैं लेकिन हम हर एक phone को यहाँ पे नहीं दिखाएंगे क्योंकि अगर phone की बात करेंगे तो बहुत सारे products हो जाएंगे सिर्फ mobile phones में तो mobile phones का मैंने अलग से top five ले रखा है हम electronics category में दूसरे products की भी बात करने वाले है तो दूसरे products की तरफ हम चलते हैं दूसरा product है Sennheiser का headphone इस headphone की अगर आप review देखेंगे तो 16,000 review है मतलब बहुत लाखों में ये product भिका होगा price भी अगर देखने जाए तो reasonable है if you compare at the online selling price offers देखने जाए तो 22 offer है अब सबसे lowest offer जो है वो cloud tail की ही है अगर हम reviews की बात करते हैं तो 4 star review है यहाँ पे 4.2 star मतलब की ये product जो है वो बहुत ही अच्छा है output भी अच्छा होगा और हम जो basically for earphones में search करते हैं उसका bass और उसके जो treble की जो balancing वो इस phone में काफी अच्छी है अगर हम इसकी ranking की बात करें तो यह है number three in electronics, number one in headphones category, number one in portable media players, number one in video accessories, तो आप समझ सकते हैं कि इस earphone की कि इतनी demand होगी, फिर हम बात करते हैं अगले product पे और यहाँ पे है memory card, yes हर एक phone पे memory card अभी लगता है Android phones पे, तो इसकी तो जरूद पड़े और इसमें सबसे पहले आता है Samsung का 32GB वाला Samsung Evo Plus Grade 1 memory card, yes best है, 32GB अब सब phone में almost compatible है, तो mostly लोग 32GB ही पसंद करते हैं, seller है cloud tail और सिर्फ चार offers है, मतलब समझ में यह आ रहा है कि काफी सारे sellers को निकाल दिया गया है, because of fake products, अगर हम इसकी ranking की बात करें, तो ranking आप देखिए, almost सब जगव 1 है, mobile accessories में 1 है, micro SD में 1 है, और 11 नंबर है mobiles and tablets में, overall good, और यहाँ पर ranking की बात करें, rating की 4.3 stars which is very good, चौते नंबर पर आता है, pen drive from SanDisk, अब यह इस ने तो कमाली कर दिया है, 28,000 reviews, और rating है 4.3 stars, यहाँ पर हर एक GB में आपको अलग-अलग GB में यह मिलेगा, लेकिन, GB का चलता है, और top selling में 16 GB का ही आता है, अगर offers देखने जाए तो 146 offers है, जो 1st of July को 198 offers थी, मतलब बहुत सारे sellers निकल चुके है, अगर आप buyer है, तो यह rate अभी best rate होगा आपके लिए खरिदने के लिए, क्योंकि यह सारे rates दिरे दिरे बढ़ने वाले है, अगर हम इसकी ranking की ब आगे के product में, लेनोवो PA1300, यह पावर बैंक की सब को जरूद पढ़ती है, और हम सब चाहते हैं कि अच्छा पावर बैंक मिले, तो लेनोवो ने अपना दब दबा यहां पे बना के रखाय हुआ है, यहां पे 130000, 13000 मH का जो पावर बैंक है, आपको मिल रहा है 1399 में जो one of the best है, at the moment in terms of price and quality, offers सिर्फ तीन है, so अगर आप direct sourcing कर पाते हैं, तो आपको भी काफी फायदा होगा, और available है products, yes, और reviews देखिए, आप यहां पे 2416, और rating जो है 3.4, which is not bad, हाला कि जो पावर बैंक है, उसमें reviews की जो ratings आती है, वो normally 4 के आसपास ही रहती है, क्योंकि बहुत स सारे जो customers होते हैं, वो satisfied नहीं होते है, तो 3.5 के आसपास जो अगर rating है, तो काफी अच्छी rating है, अगर यहां पे हम ranking की बात करें, तो internal batteries में number one, power banks में number one, तो one of the best selling product जिसको हम कह सकते हैं, उसके बाद आते हम MI basics के earphones, और मैं कह सकता हूँ कि यह अगर आपका budget कम है, तो one of the best earphones होंगे, आपको खरीदने के लिए, 599 price है, सिर्फ cloud tail बेचने वाला, 476 reviews है, बहुती new और latest earphone है, सिर्फ cloud tail बेच रहा है, अभी, तो अगर quality की बात करें, तो Sennheiser के quality है, और इसकी quality में आपको ज़्यादा कुछ difference पता नहीं चलेगा, और यह मैं नहीं कह रहा हूँ, यह स honest feedback देते हैं, उससे भी आपका buying decision depend रहता है, उसके बात की बात करें, Sony MDR-ZX110 earphones, यहाँ पे headphones हैं, जो आपको अगर आप music के lover हैं, और बहुत minutely, deeply आपको यह clarity चीए, sound gain, तो आप यह earphones use कर सकते हैं, Sony के हैं, तो quality के बारे में ज़्यादा कुछ कहने की जरूद नहीं पड़ reviews देखने जाएं, 5156 reviews है, और rating भी अच्छी है, 3.8 star, so which is not bad, अगर हम इसकी overall category rating देखने जाएं, तो यहाँ पर 3 in electronics headphones में, 3 in media players में, 3 in video accessories में, तो overall यह performance अच्छा दे रहा है, product और recurring sale भी हो रहा है, और competition भी जो है, वो काफी कम है, फिर हम आगे बढ़ते हैं, और देखते है कि दूसरे क्या products है, तो यहाँ पर एक back cover है, 1 plus 5 का, obvious सी बात है कि यह product का जो back cover है, वो बहुत ही चलेगा अभी, क्योंकि यह product भी काई इतना जादा है, तो ऐसे products अगर आपके पास हैं, और आप sourcing कर रहे हैं, और आपके पास trademark है, तो ऐसे products भी आप sell कर सकते हैं, अच्छे price जो है, दिरे-दिरे कम होगा, क्योंकि competition भी इसमें बढ़ेगा, अगर हम rating की बात करें, यहाँ पे तो number one है, accessories kit में, which is good, उसके बाद आते हैं, sound के बाप के उपर, JBL Go portable wireless Bluetooth speaker, reviews देखिए 6200, rating भी है 4.3, अब JBL की sound quality के बारे में, हम कुछ complaint नहीं कर सकते हैं, अगर product original है, यह डर लगता है कि यह original है कि नहीं है, लेकिन अगर cloud tail बेच रहा, तो mostly यह original ही होगा, दूसरे इसमें offers भी बहुत कम है, सिर्फ दोई offers है, तो अगर आप sourcing कर सकते हैं directly, JBL के products, अब हाला कि यह तो product शायद आपको ना मिले, लेकिन कुछ और JBL के products तो भी आपको sale मिल सकता है, buyers के लिए अच्छा offer है, 1999, अगर वो music के lover है और कहीं पर भी यह product लेके जाना चाहते हैं, तो यह product आपके लिए best रहेगा, suppose आप car में चलाना चाहते हैं, पिकनिक में गये हैं, या कहीं पर भी जा रहे हैं, तो यह product आपको काफी पसंद आएगा, इसकी अगर हम rating की बात करे है, तो यहाँ पर number one है, speakers में, Bluetooth speakers में और outdoor speakers में, फिर आगे बढ़ते हैं, यह mouse की तरफ, mouse में Logitech का दब दबा काफी सालों से है, और उसको बीट करना भी बहुत मुश्किल है, 653 में wireless mouse मिल रहा है, और यह काफी time से, यह top selling product है, बहुत time से, 40 offers है इस product में, मतलब competition भी and 79 reviews, rating undoubtedly one of the best, 4.5 rating है, और अगर हम इसके product की बात करें, तो इसकी design वगेर है, वो भी काफी innovative है, अब Logitech जो भी products release करता है, वो customer के requirement के basis पे वो product design करता है, और उसको launch करता है, तो yes, product अच्छा होगा, फिर यह एक unique product है, काफी लोगों ने इसके बारे में नहीं सुना होगा, अब यह top selling product में आ रहा है अभी, अगर आप देखेंगे, पहले मैं बता देता हूँ, यह number one है in basics phone, मतलब आपको मिल रहा है 649 रुपीज में यह i-call का phone, इसकी rating है 3.3, which is not said to be that bad, पचास review है, और 649 में आपको dual SIM, mobile with money, detector, light and battery saver option, अब इतरे सारे option आपको 5, 649 में नए phone में तो मेरे इसाब से मिलना मुश्किल है, यह Chinese phone है, imported phone है, recently launch हुआ है, और आपने TV में भी काफी सारे जूर ads आते हैं, रात को सोने के बाद, उसमें आपने देखे होंगे यह phones, तो अगर यह आपको सस्ता phone चाहिए, तो आप यह phone ले सकते हैं, dual SIM, और तूटने से या गिरने से या फिर खोने से भी आपको उतना दर्द नहीं होगा, अगले product में जाते हैं, और yes, fitness band की बात करते हैं, बहुत सारे लोग fitness band अभी खरीद रहे हैं, भले ही वो exercise नहीं करते हैं, या कुछ नहीं मानते हैं, मैंने भी लिया था और पढ़ा हुआ है, वैसे को वैसे ही, लेकिन ध्यान आपको यही रखना पड़ेगा कि यहाँ पे display कुछ भी नहीं मिलेगा आपको, मतलब यह समझ लीजे कि आपके हाथ में band बंदा हुआ है, और सारी information आपको अपने mobile से पता करनी पड़ेगी, अब इसके reviews की बात करें, 666 reviews, rating, yes, कुछ लोगों को पसंद नहीं आया हो नेक्स प्रोड़क्ट पे आते हैं और यह है सीधा साधा cable for OnePlus 5, OnePlus 5 कि अगर हम देखने जाए तो बहुत सारे products रिलीज होंगे और वो सारे चलेंगे क्योंकि फोन भी कही इतने हैं, तो इसमें 6 offers है, OnePlus 5 का यह डैस चार्ज है type C, जो अभी बहुत demand में रहेगा और अच्छा च पतलब, overall 3 rating है, लेकिन कह सकता है कि okay product है, अब यह बहुत ही काम की चीज है, दोस्तों, universal worldwide travel charge adapter, अगर आप दूसरी countries में travel करते हैं और आपको problem होता है, अपने phone को charge करने के लिए उनके socket के हिसाब से तो यह आप ले सकते हैं, बहुत महेंगा भी नहीं है, यूरोप, UK, US और ब यह बहुत है, तो आपको जो है, वो trouble नहीं आएगा, आप easily अपने phones, laptops वोगरे जो भी है, वो charge कर पाएंगे, price wise, yes, good है, और reviews भी अच्छे है, अगर हम reviews की बात करें, 1205 और rating है 3.4, which is not bad, yes, imported Chinese product है, but अच्छा है, और यहां पे अगर rating की बात करें, तो number one in adapter, so that means it's doing quite well, अब से जादा, इसलिए sell हो रहा है, क्योंकि इसकी price, इसकी range, और इसकी connectivity है, उसमें कोई भी complaints जादा तर नहीं आती, हमने भी यह use किया हुआ है, dealing का, अभी नहीं, काफी सालों से यह number one position पे है, और रहेगा थोड़े और लंबे समय तक, इसकी reviews देखने जाए, तो 1268, और rating जो है, वो है, four star, which is very good, अब हम बात करते है, mobile phones की, काफी सारे mobile phones थे, जो one, two, three वैसे ranking में थे, तो मैं कुछ mobile phones भी आपको दिखा देता हूँ, जो one plus five के बाद थे, दूसरा mobile phone जो था electronics category में, वो था, in focus, epic gold, अब ये brand नहीं है, और नहीं brand के हिसाब से, अगर आप ये specifications देखेंगे, तो कुछ खास नहीं होगे, Redmi 4 का जो नया phone आया है, और इसमें कुछ ज्यादा difference आपको नहीं लगेगा, तो वले इसकी ranking अच्छी है, लेकिन आप चाहें, तो थोड़ा और वेट कर सकते हैं, और दूसरे phone भी देख सकते हैं, लेनोबु वाइव, ये भी काफी अच्छा phone है, नया आया, तब काफी famous था, और बहुत सारे इसके sales हुए थे, अगर आप देखें, इसकी review rating कितनी है, 15,000, which shows कि इसकी जो overall selling है, वो काफी लाखों में हुई होगी, अगर हम इसकी बात करें, तो 707 है, which is still decent, तो इस phone के अगर हम specification की बात करें, तो 4G4 है, पहले तो हम वो ही देखते हैं, और 5.1 lollipof है, जो आप upgrade कर पाओगे, 13 megapixel का camera है, basic है, कुछ ज़्यादा खास नहीं है इसमें, और specification की अगर हम बात करें, जो performance में काफी impact करता है, वो है उसका RAM 2GB, which is decent enough, हम ज़्यादा अच्छा नहीं कह सकते हैं, आज के technology के हिसाब से, dual sim है, which is common और battery, अगर देखने जाए तो 2700 mAh की battery है, तो कुछ खास नहीं कह सकते हैं इस phone को भी, लेकिन pricing के हिसाब से ये phone काफी अच्छा चलता है, अब next phone की तरफ आते हैं, और ये है, मेरे हिसाब से बहुत ये घटिया phone, लेकिन अभी भी टॉप सेलिंग में है, इसकी reviews अगर दिया गया है, और उस turbo charger की वज़े से phone के display में बहुत ही problem होता है, phone बहुत heat करता है, लेकिन yes, review कहती है कि ये phone अच्छा है, देखें आप 10,000 लोगों ने कहा कि अच्छा नहीं है, 17,000 लोगों कह रहे हैं कि yes, top class है, अब आप decide कर लिजेगा कि ये कौन सा है, अला कि offers इसमें मिलेंगे जो अभी Redmi 4, 6990 रूपीज में जो मिल रहा है, तो मेरे इसाब से ये भी top selling product जो है, अच्छा बिक रहा है, बट और अच्छा हो सकता है, Moto G Play, अभी इस phone के बारे में ज्यादा कुछ नहीं बता सकते हैं, ये उनका ही एक lower version है, Moto G 4 Plus का, जहां पे specifications जो है, वो कम कर द RAM है, 16GB का internal memory है, तो basic है, 8MP का camera है, तो कुछ खाच नहीं है दोस्तों, इसमें, तो phones की अगर बात करें, तो आपको थोड़ा और वेट करना अच्छा रहेगा, और yes, ये products में से अगर आपको कोई भी product अच्छा लग रहा है, और आपको लगता है कि खरीदना चाहिए, तो description म आपको उसके link मिल जाएगे, अगर आपको ये video पसंद आया है, और आप चाहते है कि ऐसे videos और बनाएं, दूसरी categories के लिए, तो आप video को like करिए, उससे मुझे पता चलेगा कि बनाना चाहिए, या नहीं बनाना चाहिए, उस हिसाब से मैं आगे के videos बनाओंगा, that's it guys, thank you, take care and have a nice day, bye-bye.